नमस्कार किसन बाईयों स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से मालवा किखेती यूटूब चैनल पर जैसा कि किसन साथियों में आपको मेशा बताता रहता हूँ कि सू भी जम जायते सू फलम यानि अच्छा बेजी अच्छी फसल की पेदावार दे सकता है तो इसे कड़ी में आज हम एक स्वाविन के बहुती अच्छे बीच के बारे में जानकारी प्राप्त कर रहे हैं यूँ तो इस बीच के बारे में आपने सुना भी होगा कुछ किसन भाईयों ने से लगाया भी होगा कुछ किसन भाइयों ने से शोशल मीडिया के बाद जम से वीडियो से भी देखा होगा जी किसन भाइयों बात करें आज स्वयविन की जी एस वेराइटी के बीस उनसित्तर बीच की जिसे की जवाला नहरू करशी विश्यू इद्यालाई जेबलपूर ने बनाया है और यह किसम स्वयविन की किसानों के लिए चमतकरी किसम सवीत हुई किसन सची यहूं क्योंकि इसमें कुछ ऐसे गुन हैं जो शायदी आपको अन्ने किसमों में देखने को मिले इसकी जो शुशिस्ताएं है उसमें से कुछ गोन या इसके जो लक्षन होते हैं वो आपको جेस बिस चोतिस में भी देखने को मिलते हैं और बहुत सारे किसान बाय इसको बीस चोतिस बड़ी वाली भी बोलते हैं क्योंकि जेज़ 24-34 की पौदो की हाइट चोटी रहती हैं इसके फूल और फलिया भी just 24 की तरह ही होते हैं यानि फूल सपैद होते हैं फलिया भी भूरे रंकी होती हैं लेकिन jes-24 ndaYas перек accepts cya tree में सिर्फ इतना फर्क है से तर दिन के बाद आने वाल र לפre हैं और इसकी एक ड़ी तो किसनसातिवों आज हम कैवल जैससाइस बिसन सथितर के बारे में बात कर रहे हैं तो यहां एक ळेस्ट जैससे आनेकछ स्थितविन में लगने वाले रोगों के लिए पर्तिरोदक शम्तार रखती हैं साथ ये जलवायू के अनुकुल भी अपने आपको ढ़ालने की कोशिश करती हैं यानि विपरित मौसम में भी या विपरित परिस्योतियों में भी ये अच्छा कासा उत्पादन देती हैं बात करें इसके पकने के उज जादा देर तक जारी रहती हैं तो इसके पकने के उद्धी में दो से चार दिन का उंतर हो सकता हैं इसमें जो रोगों के पर्ति लड़ने की शम्ता हैं वह अन्य किस्मों से अधिग हैं तो अब यह जान लेते हैं कि ये कुन-कुन से रोगों के लिए पर्तिरोदी किस्म है तो किसन सात्यूं जो इसमें आने वाले रोग जैसे की पीला मोजेक, चारकॉल, सडन, जुलसा रोग, जीवानों दब्बा रोग, या परणी दब्बे रोग, इन रोगों के परती यह अच्छे खासी परतिरोदक्षमता रखती हैं, वहीं यह कुछ कीटों के परती भी परति मिले पर वगरे इलिया जो होती हैं, उनके लिए भी यह अच्छे खासी परतिरोदक्षमता रखती हैं, साथ इसके वीजियों में अंकुरण की भी बहुत बढ़िया शमता होती हैं किसन सात्यूं, शिक्र या मद्यमोस्ता में पकने के करण, आने वाले फसलों की जल्दी से बुआई हो जाती हैं, जिस्ते की किसान भाई रभी सिजन की फसलों की जो बुआई कर सकते हैं, यह उन पर पानी की कमी होती हैं, जो खरीब सिजन की जो नमी खेतों में बची हुई होती हैं, वो उन फसलों की बुआई आसानी से कर सकते हैं, और इसकी जो पोदे की जो इसके साथ लगाना चाहे तो किसन साथियों इस किसम के दाने चमकदार होते हैं और सो दाने का वजन लगबख 10-11 ग्राम होता है जिसा कि मैंने आपको बताया था कि इसके फूलों का रंग सपेद होता है और जो फूल आने के अवधिये वो लगबख 40 दिन की होती है फलियां भूले रंकी होती है और इसमें चटेगने की यानि फली के लाने बेकरने की कोई संभावना नहीं है इस किसम में अधिक वर्चा वो बीमारी के परती भूती बढ़िया परतीरों तक शमता है साथ इसकी उत्पादन शमता है वो भी बहुती अच्छी है किसन साथियों यदि आप भी इस वेराइटी को लगाना चाहे तो लगा सकते हैं मैं तो आप कमेशे यही बोलता हूँ कि आप कम से कम दो वेराइटे लगाएं एक शिगर पकने वाली वेराइटी और एक देर से या मध्यमवदी में पकने वाली वेराइटी जिससे कि यदि मानसून जल्दी चल जाता हैं तो आपको जोखिम कम रहता है कि दोनों विराइटियों में से कौई कौन सी विराइटी तो अपको अच्छी उपज़ देगी ही तो किसन सात्यों इस वीडियो में इतने ही चंद करें थी वो जिदि आप किसी आइन्य विराइटी के बारे में भी जानना चाहते हैं तो वो भी कमेंट में नाम मेंचन करके आप हमें बता सकते हैं तो उम्मिद करता हूं कि यह जानकारी आपको पसंद आएगी पसंद आए तो प्लिस वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना किसन सात्यों यदि आपको यह जानकारी पसंद आती हैं तो आप